नमस्कार दोस्तों आपका इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों हकलाने की समस्या एक ऐसी समस्या है जिसमें व्यक्ति सही तरह से अपनी बातों को नहीं कह पाता है और उसे अपनी बात कहने में काफी समय भी लगता है जिस वजह से उस व्यक्ति को किसी दूस योगा बताएंगे अगर आप इन योगा को नियमित रूप से अच्छी तरह से करते हैं तो आप अपने हकलाने की समस्या से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं तो चलिए फिर शुरू करते हैं अपने अंगूठे के नीचे दो दो मिनिट के अंतराल में दबाना दोस्तो अगर आप लोग अपने अंगूठे के नीचे दो दो अंतराल में दबाते हैं आगे और पीछे की और तो आपको इससे काफी जादा फायदा मिलेगा और हकलाने की समस्या धीरे धीरे खत्म हो जाए हैं तो आपके हकल्याने की समस्या काफी हद तक कम हो जाती है लेकिन आपको इसमें नियमित, रूप से इस योगा को करना पड़ता है, और थोड़ा समयम रखना पड़ता है नंबर 3, उज्जाई, उज्जाई एक ऐसा आसन है, जो हकल्याने समस्या के साथ साथ कई और शार्गिक फायदे भी आपको देता है अगर आप इसे नियमित रूप से करते हैं तो आपके हकलानी की समस्या काफी हद तक कम हो जाती है नमबर चार अनुलोम विलोम अगर आप लोग इन योगा के साथ कुछ देर अनुलोम विलोम भी कर लेते हैं तो आपको हकलानी की समस्या में काफी जादा फायदा मिलता है नमबर पांच सर्वांग आसन कैई आसनों में सबसे अच्छा आसन माना जाता है अगर आप इसे नियमित रूप से करते हैं तो आपके हकलाने की समस्या काफी जल्दी ठीक होती है नमबर च्छे हलासन हलासन एक बहुती अच्छा और आसन आसन माना जाता है अगर आप लोग इसे अच्छे तरह से करते हैं तो आपकी थाइरेड गरंथी पर भी इसका असर पड़ता है और आपकी हकलाने की समस्या जल्दी ठीक हो जाती है नमबर साथ उस्ट्रा आसन उस्ट्रा आसन हकलाने की समस्या में बहुती उपयोगी वाना जाता है अगर आप इसे करते हैं तो आपको जरूर फायदा मिलेगा ये तीन आसन ऐसे आसन हैं आप इन तीन आसनों में से किसी भी एक आसन को नियमित रूप से करते रहें इसे नि और असानी से छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों आपको यह जानकरी कैसी लगी हमें अपने कमेंट्स में जरूर बताएं और अगर आपको यह नियूज अच्छी लगी हो तो इसे जादे से जादा लाइक और अपने दोस्तों को वर्टसेप पर जरूर शेयर करें हमारे इस सब्सक्राइब साइड पर भी जरूर विजिट कर सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है